मेरी गूड इवनिंग एबरीवान कैसे हैं आप सब्भी लोग टुड़े स्टार्टिंग बिस्नेस साइकल लेक्टर नमर 14 जल्दी से आप लोग सब्सक्राइब जुड़ जाएं ऑनलाइन तकी सेस्टन को स्टार्ट कर सकाएं प्रीद जॉइन एबरीवान झाल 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 जल्दी सब लोग जोइन करिए सेस्टन को स्टार्ट कर सकें वेरी गुड इविंग अब्रीवान अब अब आप लोग जल्दी से जोइन करिए से भी लोग आप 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 झाल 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 यह तो बन्स अगीन गुट ईवरीबान अभी आ स्टार्टिंग बेरी नू टॉपिक इस वाल बॉट बिजनस शाइकल तो आप लों जल्दी फ़कर जाइए शेहर करिये लाइक करिये उपने फ्रेंड्स के साथ और जुड़ जाइए लेक्शर नमर फोर्टीन बिजनस शाइक सब्सक्राइब के लिए हैं तो आल दोस कांडिडेट वार जोइनिंग ना वीरी फर्स टाइम इस अनुबो सिंग सिंस लास्ट इलाइबिन यार इसले 11 सालों से लगातार टीचिंग में और रिसर्च पे जुड़े हुए हैं इंडिया के टॉप टीचिंग रिसर्च सब्सक्राइब करने वाले हैं ठीक है लोग मया तो बिजने साइकल सो दफ परियोडिक अपेंड डाउं मोंट अटिविटी लोगिन इसनकरन प्रियोडिक अंदर이십ी दॉरेशन के सब्सक्राइब तो कि आपने की मेजर करने की कोशिज करते हैं एकनॉमिक अक्टİ्विटी इस मेजरे इंटंस अपरम्स प्रसें सब्सक्राइब है कि एसे प्रस् receipt worm का मानर पिरिड अर्फ टाइम अम जिए होवर फेर पीड ब्टाइम अम चेvel मेने का नौ मेने का एक साल का उसके एक पर्टिकुलर टाइम पीरेट्स में कितना प्रोडक्शन हुआ कितना इंप्लाइमेंट जनेशन हुआ कितना इंकम हुआ कितना उसमें मुव्मेंट देखने को मिल ला है मुव्मेंट मतलब कितना उसमें अक्टिविटी कितनी क trains जानोंगी अ क्वानोवा हो अ कर आ अम को सुर्फ उर्म, इंजलन प्रोफिप्र कर तू घाब्रो HammÁ here साइक्सिन सेल मुमेंट इसकारिष्ट वाई साइक्लिकल कुरीकbit हम कॉसा टिस तरिकह से कभी आपका एक्सपेंशन हो रहा है कभी हाप क्ञान्ट्रेक्शन मतला संकुछत होना और अबने के दौर कर रहे हैं मन्दी के दौर से गुजर रही है तो बिजनेस साइकल के तहत हम लोग यही देखते हैं कि दुनिया के हर इंसान की लाइफ साइकल होती है एक इंडिविजनेस साइकल में बहुत सारे इसमें खतम नहीं होता इसमें बस आते हैं दुबारा करते हैं हम लोग ऐसे इकॉनमी बूं पर गई पर च्रीचें कॉन थे ृफुकंण होते हैं उन्हें सबी व्युभी हैं है बिजनेस साइक पर गत. चक्र के कौन-कौन से लक्षड होते हैं पिरिडिशिटी पिरिडिशिटी मतलब है कि एक पीरिड्स का मतलब है कहीं नहीं कि स्पेस्पिक टाइम की बाद होती है है चक्रेरें बात है ऐसाबन फिक्रम्क्राइब लएट यार में रग्राइब दीद हनोट में पिरिट्र गया जए साल का कि डिपेंग उनगारीम्छ को the external economies बाहर की economies की बात करिए depending on the external factors तो it might reduce it might increase गाप होता है दोनों cycle के बीच में रेगुलर नहीं होता है उसको predict नहीं कर सकते कभी ज़्यादा गाप होता है कभी कम गाप होता है तो periodicity का मतलब है कि एक specific time के बाद specific समय के बाद economy अपसे डाउन पर जाती है फिर अपर जाती है फिर डाउन पर जाती है फिर अपर जाती है उसी को बोला है periodicity synchronism synchronize होता सभी को जोड़ना impact of all the embracing large section of economy experience the same phase happens because of interdependency of various sectors of the economy यह क्यों होता है क्योंकि जितने भी sectors आये economy में वह सब आपास में interdependency है automobile फ्यूल पर है ठीक है तो कहीं न कहीं सभी sectors है आप में आपस में interdependency उनकी banking हो गया petroleum हो गया FMCG हो गया textile हो गया हमारा automobile हो गया electronic हो गया electrical हो गया तो जितनी भी industry है देश में जितने भी sector है वह आपास में सब interdependency है एक sectors के बढ़ने के चकर में दूसरे sectors के भी prices बढ़ते हैं अभी देखिए फ्यूल पेट्रोल और डीजल देखिए पेट्रोल सौ रुपए के फ्यूल पर होगी है कि आपस में जुड़े हुए है यह से नु attempt बढ़ने से दूसरे sector है करिंपोर सिंग म cupcake Due to the interdependency in the economy, cyclical moment faced by one sector spread to other sectors in the economy, from one economy to the other economies, thus the upward swing of the cycle is reinforced, thus the upward swing of the cycle is reinforced for further upward movement and vice versa. economy सब आपस में interdependency है, एक economy बूम पे गई तो एक सेक्टर बूम पे गया तो उसके रिलेटेड इतने भी सेक्टर है वो आटोमेटिकली रिइनफोर्स करते हैं, आटोमेटिकली सेक्टर चलते हैं और economy में ग्रो आता है, economy फिर भूम पे जाएगी, फिर डिप्रेशन पे तो एक economy है, वो अपने आपने self reinforcement करती है, स्वेचालित करती है, खुश से चलती है, क्योंकि एक सारे के सारे सेक्टर आपस में interdependent है, आपस में सब जुड़े हुए हैं, एक सेक्टर पे परवाव पढ़ने से, दूसरे सेक्टर पे परवाव पढ़ता है, ठीक है, यहां तक कोई डाउट, बेसिक बिजनिस साइकल समझ में आगया होगा आपको, अब आयाओ, फेजिस आप बिजनिस साइकल, कौन कौन से बिजनिस साइकल में फेजिस होते हैं, ≤ आपको शाप दिख रहा होगा फो्तो से, देखिए ऐगिए, पन्ट्रैक्शन फिर एक्सपेंशन हुआ, ठिर एक में पिक पहंची, फिर श्लंप मतलब ढणव इकॉनमी फिर हमारा एककाणूमी कहा पहंची। सिह एक्समेंशन पहंची, यहां का पहंची। पोर यह देखिए A to B, B to C, C to D, D to E, E to F, तो B to C काई ना काई यह वाला जो है कि कौन सा है यह फेज इस कौन सा एक्सपेंशन वाला फेज है, भई हम लोग C से D वाला देखेंगे, यह कौन सा पीक पे है, एकौनमी कहां पर है, पीक पे अपने, फिर D से E वाला कौन सा है, यह रि डाउन, डाउन, एकौनमी डाउन पर जा रही है, ठीक है, किलिया, और फिर A to B, यह A to B वाला और E to F, यह कौन सा है, ट्रो, या जिसको में बोलते है, डिपरेशन, आर्थिक मंदी की दोर गुजर रहा है, किज़र गुजर रहा है, आर्थिक मंदी, वाला बहुत ज्यादा मंदी के दोर से गुजर रहा है, तो एक फेज़ेज है, एकौनमी पूरे छे से बारा सालों में एकौनमी की लाइफ साइकल होती है, जो पूरी एकौनमी रिवाइब करती है, तो टाइम गाप बिट्वीन बाउट अप ट्रो बिट्वीन बी टू यी, और पीक फ्रॉम डी तो जी, यहां से लेकर यहां तक जी, पूरी एकौनमी की तो साइकल होती है, प्राया माना यह जा रहा कि छे से बारा साल में अपने आप रिवाइब करती है, अपने आप कॉन्ट्रेक्शन की स्टेस पर होगी, फिर एकौनमी एक्सपेंशन पर जाएगी, फिर पीक पर जा तीन से पास साल में एकौनमी एक्सपेंश कर रही है, अनवह कर रही है, अगले तीन से पास साल में फिर लगता है कि एकौनमी मंदी की दोर से गुजर रही है, जीजी इस्टेडी ग्रोथ लाइन यह जी यह जी और यह जी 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 इस्टेडी ग्रोथ लाइन टु सो दा जर्नल ट्रेंड इट अप ग्रोथ तो नॉर्मली देखते हैं कि ग्रोथ कितनी हो यहां से लेकर यहां से लेकर यहां तक ही ग्रोथ हुई है पूरी साइकल 6-12 साल मे कोई बताने की कोशिस किये कि कौन कौन से फेजिज होते हैं बिजनस साइकल में यहां से 100% कोशिशन आता है नोट कर लीजेगा नोट्स आप लोगों को मिली जाते हैं जो पेड ग्रूप है उनुट में टाइम गाप बिट्विन टू बाउट्स अफ्रोप रॉम बी टू इग यह स्टेडी ग्रोथ लाइन को दर्शाती है तो एक्पेंशन बी टू सी सी टू दी पीक डी टू इस्लंप रिसेशन और ई टू एफ और एटू बी यह कौन सा ट्रॉ या आर्थिक मंदी की दौर से गुजर रहे देश अवाया फेजिज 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 आप बिसनस जितने भी मैक्रो एक्रॉमिक वेरिवल्स होते हैं एक्स्पेंशन की स्थिती में क्या होता है सब कुछ बढ़िया चल्ला होता है प्राइस मूब प्राइस बढ़ता है मनी सप्लाइए इंक्रीज सेल्फ रिंफॉर्सिंग फीचर सब बिसने साइकिल पुसस्थ एकॉनमी अ समझी है जैसे कि कहते थे कि सप्लाइए क्रियेट्स ओन डिमांड जब मार्केट में पैसा होगा तो लोग मार्केट में पैसा होगा लोगों के पाद पैसा होगा तो मार्केट में पैसा होगा लोगों की डिमांड बढ़ेगा प्रक्सन बढ़ेगा इंप्लाइमेंट फिर मार्केट में employment generation होगा तो expansion की स्थिति ऐसी स्थिति बोली जाती है business cycle की जहां पर सारे के सारे macro economic variables अपने बढ़िया कर रहा होते हैं output अचरम सीमा पर होता है employment भी बहुत बढ़िया होता है लोग को अब बार्ड business cycle उपर की तरह बढ़ती है ठीक बच्चो समझ गए तो डाउट expenses की बाल अगला आया peak चोटी सब से उपर the highest point of growth refers to as a boom boom पहुँच गई economy कहां पहुच गई boom पहुच गई economy peak पहुच गई it stays beyond beyond the best no further expansion is possible sees the downward turning point economy सब पीक पहुचती है बूम पहुचती है सबसे उपर चोटी पहुचती है उसके बाद ऐसी स्थिती पर सब economy पहुच जाती है जहां से आगे बढ़ने की possibilities खतम हो जाए ऐसी स्थिती को पीक या बूम बुला जाता है यहां से economy डाउनवर्ड की तरफ बढ़ती है कहां की तरफ बढ़ती है नीचे की तरफ बढ़ती है एक जो चरम सीमा हुआ एक स्टेज हुए जहां पर आप maximum पैसा कमा रहे हैं उसके बाद उसके बाद क्या होगा आपके economy नीचे की तरफ पहुचेगी के रिटरश्य दाउन्वर्ट थे था राविए, ryhянudhabes in गिरोगे कर स्नकूचिति, रिटर्श्य टरव थे राव पाँचिव ग्यानोमी का दाउन्डर्व पाँचिव गही? यहां से बच्चो आगे बढ़रेगी सभी संभाबनाय खतम हो जाती है आप बहां से केबल नीचे पहुंच सकते हैं उसी हिस्तिती को तो रिसेशन या कॉंटरेक्शन का गया है अब यह रो और श्लम यह एकी बात है स्लम मतलब और मंदी जो लोईस्ट इवी वी आप इकनोमिक साइकल बना लोईस अब इकनोमिक साइकल फॉलोड वाइद नेक्स टॉणिंग पॉइंट यह साइकल वे न्यू ग्रोथ प्रोसेस स स्टार्ट होता है स्लम के पास आप पहले कॉंट्रेक्शन फिर मंदी के दुर पहुंचे मंदी के पास स्लम के पास एक ऐसी स्थिती होती है जहां उसके नीचे आप नहीं जा सकते लांप इस आँखरी स्थिती हो गई उसके बाथ कहा जाओगे सीधे फिर ऊपर की तरफ क्या है मंदी क्या होता है रिसेशन इस डिकलाइन इन कंट्री ग्रॉस डोमस्टिक पुड़ाइब टू और मोर कॉंजुगुटिव क्वार्टर्स आप बताते हैं जब लगातार दो कॉंजुगुटिव क्वार्टर्स में आपकी जीडीपी डिकलाइनिंग की तरफ जा रह क्रेल की माल लीजीए 2017 टू चूह प्रेल टूजू अपरायल टूजू और अप्रैल टू जूब टूॐjo A perform to जूब टूटू seekers में लगातार दो मलाब एक साल में चा बारा महीने होते हैं। पेखल समझे एक साल में 12 महिने अप्रायल टु जून बारा महिने में तीन 4 प्राइटर होता है अप्रायल to जून जुलाई टू सितम्बर अप्टूर टू समबर जन्वरी टू मार्च क्याने का मतलब है अगर अप्रैटर तू जून और जुनाई टू सितंबर डाउन गई उसको रिसेस्टन नहीं कहते हैं तोड़ी समझने वाली बात है कि इस डिकलाइन इन कंड़ी जीडीपी फॉर टू और सकतें गए कर ओ मतलब अपराइल टूई यहां पर 9-7 आप आठक huwen फॉसमें-ट्द-टत्रश अप्रेल टु जून 19 में किती GDP थी अगर 19 में 7 GDP थी अप्रेल टु जून 20 में 2020 में GDP 6 होई और 2021 में GDP 5 हो गई तो समझ लीजिए देश आर्तिक मंदी की दोर बुजर रहा है तो रिसेशन में हम लोग पिछले साल का सेम क्वाटर देखते हैं समझ गए सेम क्वाटर देखते हैं तो रिसेशन इस अलसो प्रिसीड़ वाई सेवल क्वाटर सब्स्लों दाउन एकॉनमी विस ग्रोज ओवर अप्रिट अब टाइम तेंड तो स्लो डाउन ग्रोज पार्ट अब नॉर्मल एकनोमिक साइकल कॉन रिसेशन में डिमांड कम हो जाती है मंदी के दौर में का मोले का सब्सक्राइब अब दिमांड का मारकर पहले डस वन रहत है मारकर की डिमांड है तो पहले टो survey और प्रोज और और कम हो जाईगी तो recession में demand कम होना सुरू होता है क्या होता है demand कम होना सुरू होता है consumers lose the confidence in the growth of the economy and spend less जिते भी consumer customer होते हैं वो economy में confidence खो देते हैं और पैसा कम खर्च करना शुरू कर देते हैं आपको लग रहा देश आर्तिक मंदी के दोर से गुजरने वाला है तो पैसा बचाके रखते हो मार्केट में खर्चा नहीं करते हो तो क्या होगा कि मार्केट में demand नहीं होगी there is no demand no production no production unemployment व्रोजगारी फार्मसीन नहीं चलेगी फैक्टरी नहीं चलेगी प्रडियूस नहीं होगा तो unemployment होगी होगा investors spend less consumers consumers confidence खो जेते हैं और पैसा कम खर्चा करते हैं जो investors होते हैं investors spend less they fear stock values will fall and thus stock market follow negative sentiments investors होते हैं उनको लगता है कि stock market नीचे जाएगी stock market कहा जाएगी नीचे जाएगी तो बो लोग पैसा stock market में नहीं लगाते हैं इसीलिए stock market और नेगेटी में चले जाती है ठीक है समझ गए रिसेशन कोई डाउट यहां तक किसी को कोई डाउट बताईए बिजनस साइकल आपको समझाया और आपको रिसेशन समझा दिया पूरा कोई डाउट कि अबने डाउट यहां तक कोई डाउट किसी को कि अब आया कॉजिस ऑफ बिजनस साइकल किन किन कारणों की वज़े से बिजनस साइकल पर परवाव परता है क्लाइमेट चेंज पता ही है क्लाइमेट चेंज होता है मौसम चेंज हुआ है तो उससे भी कही ना कहीं परवावित होती है बिजनस साइकल साइकलोजिकल आसपक्त है अंट्री जर्ट बॉप्तिविजम पैसिमिजम प्रवाव होता है प्रवाव होता है psychological प्रेसर भी बहुत ज़्यादा पड़ता है एंट्रेश्ट रेट रेट बढ़ा दिये रेट आप इंट्रेस्ट वहीं है तो अगर मार्केट में कम हो गई तो सम्झाने की बात या इन पिसले 2018 यख़ाइट कि सक पूक Resource मोनेटरी फेनामेन लाइट चेंजर मामेट कस्काराँ मीरिशु अमोनेटरी प्रेlyaव MPe पें पंच गये अगर मार्के मिन सप्लाई कॉम है मैंने सप्लाई होगी देमांड कम Aww लगोलित्सफिक के प्रदक्षा कर गां यूगा सप्लाई प्रनाइशन होगा एकरनोमिक आन्वेस्टेर मेंट इंवेस्टेर बहुत ज्यादा ऑ अंडर कंजम्शन इन ओवर सेवी, इंबेश्मेंट बहुत ज़्यादा हो गया, कंजम्शन बहुत कम हुआ, लोगों ने कंजूम करना कर दिया, सेविंग लोगों ने ज़्यादा कर दिया, तब भी मार्केट में क्या होगा, एक मंदी के दोर से गुजरने पड़ेगे, अब आया, जॉन मूत ने दिया, M.U.T.H. 1961 में, तो एक्स्प्रोड बाइज जॉन इन दिया, मेली जॉन ने दिया, यह कब दिया, उननीस सो एक्सट में दिया, इसमें इन्हों ने बोला, फ्लक्स्ट्वेशन एन आउट्पूट एन इंप्लाइमेंट आर रिजल्ट आप ए बराइटी आप रियल सॉख देखने को मिलता है, अपने आपको और अमेशा एक समान इस्टेश पर रहती है, अपने डाउन्स आर कौस्ट अपधा टेक्नलोजी और अधर सिमिल्यर सॉख देखने सप्लाइई साइट बढ़ा दी मार्केट में मार्कर के सप्लाइई कम कर दी जो डिमांड बढ़ जाएगी, के डिमांड वहलब supply कम है तो प्राइस बड़ेंगे और सप्लाइस ज़्यादा है तो प्राइस कम होंगे एक में इंफलेशन आएगा एक में डिफलेशन आ जाएगा तो जॉन ने बोला है कि बिजस्नेम त्योरी में कि up and downs होते हैं economy में technology factor की बज़े से होते हैं उसके अलाबा supply side of economy भी बहुत बड़ा role play करती है है highlight the importance of supply side of business सही में supply side of business एक बहुत बड़ा role play करती है reflect the outcomes of rational decision made by many individuals minimize the role of normal fluctuations and money इन्होंने बोलाए कि जो normal nominal fluctuations होते हैं economy में और पैसे का बहुत बड़ा role नहीं है जोन की कहने वाले इसमें अपनों को दिमाग नहीं लगा नहीं याद करना है क्योंकि we cannot interpret it we cannot analyze the things पस जो जो जोन ने बोला वह हमको याद करना पड़े कि norm nominal fluctuations को हम लोग इसमें धियान नहीं देते आगे real business cycle में possible is that a boom भी लखर कब बूम होगा विदे इंवेंशन अप्रक्टिविटी इंक्रीजिंग डिवाइस एंट्रपिनियोर इंक्रीज इंवेश्मेंट एक्स्पेंड आउट्पूट एंप्लाए इंप्लाए प्लाए इनको कहने का मतलब है कि बूम कब आएगा economy में जब एक नया टेकनलोजी आप परियोग करेंगे नया टेकनलोजी यूज करेंगे प्रक्टिविटी बढ़ेगी प्रक्टिविटी बढ़ेगी तो एंट्रपिनियोर अपने इंवेश्मेंट बढ़ाएगा एंट्रपिनियोर इंवेश्मेंट बढ़ाएगा आउट्पूट बढ़ेगा तो लोगों को और रोजगार मिलेगा इनके कहना है रिसेशन कब आएगा रिसेशन भी लकर वें न्यू अडवांस लाकिंग प्रड़क्टिविटी लो एट पॉंट इंप्राइज राशनली चूज नौर्ट प्रडूस एज मच बूम कब आएगा आपको पता हो गया रिसेश पता ही है भूम अच्छा होता है रिसेशन से बट देर इस नो नीड टू रियक्ट टू इधर एट रिप्रेजेंट वेस्ट यूज अप्ड़ाइब कर जाएगी क्या करेंगी दूबारा रिवाइब कर जाएगी एफएक्ट क्याओ क्या है किअ है ऑल विएक्सपेंशन होती है उसस दौरान बिजनस डाइकल कैसे प्रवावित करती है यह उतरे हैं क्याला इंप्लियमेंट इंकल अन ilities ढुनो बढ़ जाते हैं दोनों बढ़ जाते है आ कि तो डूरिंग एक्पेंशन थे को मिलती है लार्ज इंवेस्ट मेंट होता है इंक्रीज def इंप्लॉइमेंट और इंकामेंटेक्स इंप्निचरें इंप्टीचरीफ हों जब इनवेस्ट मेंट बिय्स पृस मेंटी हों मुनीज़ अब प्लद॥ होzd Nichенной प्रास्टिक प्रास्टी की क्या होगा तो बेज़ा थे प्की कॉस्टिंग प्राइस बढ़ेगे तो बढ़े जाएगा प्राइस बढ़ेगा तो क्या होगा बेज़ेज और प्राइसे ऑफ गूड्स ऑफ गूड्स ऑल्सो इंक्रीज उसके बाद सेवियर कॉंपर्टिशन कॉंपर्टिशन भी बढ़ेगा फॉर्म रिजॉर्ट टु लार्ज अमांट ऑफ नॉन प्रॉट्टिव एक्सपंडीचर और अड्वर्टिश्मेंट और पॉब्लिसिटी कॉंपर्टिशन बढ़ता है तो क्या होता है कंपनी को बहुत इफैक्ट ऑब बिजनेस साइकर दूरिंग रिसेशन मंदी के दौर से होता है तब क्या करते हैं एक्सेज इन्वेंट्री दोस फॉर्म विच हाट प्रॉड्यूस दा अबंदेंस दूरिंग एक्स्पंशन फेज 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 प्रॉब्लम मेंटेनिंग अन्सोल्ड आइटम जब क्या होता है जब मार्केट मंदी के दौर से गुजर रहा होता है जब प्रॉड्यूस को एक बहुत बुरी एक बहुत बड़ी कठनाहियों का सामना करना पड़ता है उसको एक इन्वेंट्री जो एक्सेज वाती है जो अन्सोल्ड आइटम होते हैं जो अभी तक ही नही है उसको बोलते हैं रिट्रेंज्मेंट है जब नौक्री से निकाल जाता है जब बहुत निकाल जाता है लिकुडिट किया जाता हैँ मतलब शमापन कर दिया जाता है तो दूरींक बंदी के दोर से घुजर रहा होता है business cycle inventory access होती है उसको reserve करना होता है विरोजगारी चलम सीमा पर होती है आपने पूरे operations को अपने पूरे business को हम वोगारी क्यापशिटिक यूजरी कर पाते हैं बहुत सारे business को Likudation के स्थामना करना पड़ता है अब आया controlling the business साइकल किस हिसाप से बिजनेस साइकल को कंट्रोल करते हैं एट फ़म लेवल मतलब एट एक कंपनी लेवल कंपनी लेवल पर किस तरह के से मिंटेंड करेंगे प्रिकॉशनरी मेजर तू भी टेकन एड़ टाइम अब एक्सपेंशन जब आपको एक्सपेंशन कर रहा है बिजनेस को उस समय दो तीन चीजों पर आपको दिमाग में रखना है इंवेस्ट्मेंट इंवेस्ट्मेंट डिटर फॉम इंवेस्टिंग यूज अमांट फॉन्ट इन फिक्स एसेट बहुत ज़्यादा पैसा फिक्स एसेट पर खर्चा मत करिए बड़ी बड़ी बिल्डिंग संद बनाइए मसीन नियुक्त पैसा खतम कर दिया और फैक्टरी बंद हो गई है मंदी के दौर से उस समय फिक्स एक्सपेंसेट का पैसा निकालना बहुत मुश रखिये इन वीडियो बहुत ज्यादा मत करिये अपको आर पीच्ट का राजस्तान असेस्ट्व प्रोफेसर का भी इन वेंट्री सुट नॉट की एट लार्ज इन्वेंट्री और राव मेटरियल और फिनिस गुड्स एक है आप ना तो राव मेटरियल बहुत ज़्याद र कि बहुत ज़्यादे रखोगे जब देशमंदी के दौर से गुजर रहा होगा जब रिसेशन के दौर से गुजर रहा होंगे उस दौरान आपको inventory carry करने पड़ जाएगा उसमें कॉस्टिंग इंबॉल्व होगी और पैसा भी फालतु फालतु में जाएगा पुड़क को डैबर्सीफाए करेंगे प्रड़क को डैबर्सीफाइफ करिये का इसलानी बनाहिए गफालती बनाइब मार्केट और बिशने दिर्सा होगा तो रिस्क न क्योंसिछिएальное यह स्राहूल बीएटीम का भी बहुत सारी वीडियोस हमारे चैनल में पढ़ेंगे हैं चैनल सब्स्राइब करिए आप और आपको वीडियोस सभी मिल जाएंगे आपको पहला था प्रिकॉस्ट नहीं मेजर दुसरा हुआ कुरेटीम मेजर में प्राइसिंग फ्लेक्सिबिल्टी शुट भी दा राइट इस्टेजी शुट दा दूरिंगे रिसेशन प्राइस में प्राइस बढ़ा दीजिए कभी प्राइसे कंपर दीजिए कॉस्टिंग इन्पूट कोस्ट कम रखिए कंट्रोल द वेक्टेज बर्वादी कम करिए और ओबराल कोस्ट को कम करिए राहुल जी रिकॉर्डट क्लास मिल जाएंगी इस लेक्चर के बाद मैसेज करिए का वाट्सप नमबर लिखा हुआ है उपार उस पर मैसेज करिए का रिकॉर्डट क्लास आपको सम्मेल जाएंगे पहले था एट फर्म लेवल अब आया कंट्रोलिंग बिजनिस साइगल आइट गवर्मेंट लेवल सरकार क्या करना चाहिए मोनिटरी मेजर्स रिडिसकाउंट रेट एक्सपेंशन और रिसेशन इंक्रीज़ रिडिसकाउंट रेट तो कर्व दे मनी सप्लाई मनी सप्लाई मन सब्सकाउंट रेट करीह ताकर मनी सप्लाई को रोक सकें करें है रिवसेशन के डौर मनी Сप्लाई को कम करना है सेशन के डौर मनी सप्लाई को बढ़ाना है रिजर्ण रिडियो यह कौन करएगा मेंटे psychopathظ में arc-eousया ? रिविडेए इयर्द बैंक ऑ इंडिया थैंट्र बै देंगे रेपोरीट वो रेट होता है जिस रेट पर कमर्चियल बैंक सेंटर gateuno Li अगर रेपोरीट की बढ़ा देंगे काको इसा कम बढ़ा देंगे तो उनके पास मेज ने कम बैटेंगी इसन के दावर में ये वयर्डा कि इसाय क homme अधर में है क्रेडिट पाइसा कमें कर द Bryson के दोर में त्ट इक रीक पष। एक्सेशन के गर सेड को सेल कर दीजिए मैं सेक्षर्टी तो कवा ये कर ये एक्सेशन में सेल व्म सेली क्रेडिट खाइस कंट्रोल सेलेक्टिव एरिट कंट्रोल बैंकों को सलाह देने चाहिए कि कुछ एरियाज में क्रेडिट को क्रेडिट को बढ़ाईए कुछ एरियाज में रेश्टिट कर दीजिए यह बेकार इसको मतलब नहीं है एक पर देख लीजिए इसको भी पहले थे मोनेटरी मेजर्स अब आये फिसकल मेजर्स पब्लीक एक्सपंडिचर सरकार जो पैसा खतम करती है एक्सपेंशन के दौरान गवर्मेंट रिडूस्ट एक्सपंडिचर टू कटल देमांड सरकार को अपने खर्चे कम कर देने चाहिए जिससे डिमांड को कम कर सके है रिसेशन के दौरान जब देश मंदी के दौर से गुजर रहा है गवर्मेंट इंक्सपंडिचर एक्सपंडिचर एक्टिविटिस लाइक हैल्थ ट्रांस्पोर्ट कम्निकेशन इंक्रीस इंकम अब इंडि पॉब्लिक रिवेन्यू इंक्रीज टेक अवे पॉर्सन पीपल्स मनी इंकम एंड़ बिरिंग डौन एग्रीगेट डिमांड जब एक्सपंडिचर दौर चला है उस समय डिरेक्ट टैक्स डिरेक्ट टैक्स क्यों इंकम टैक्स कॉर्परेशन टैक्स की दरें बढ़ा ग्रिविसन के तब डैक्स को बढ़ा देंगे परिस्टान इंकम मैंड़ कर देroe कम हो जाएगी तक गवर्मेंट टैक्स को बढ़ेगि पास पैसा जदा होगा डिमांड बढ़ेगी इस इस अल अवाउड टूडेश लेक्चर एनिवन इस अविंगे डाउट तो प्ली टेल में करेए डेटल गल जाएगी एक्सपोर्ट का टॉप अपतादीजैए विडियो बनाके वीड डाल देंगे यूटूचेंग तो बंस अक्ट्यू सो मच मुज़ाईनिक विव्योлов बताईए कि अब तक चैनल सब्स्राइब नहीं कि अज़ली सब्स्राइब करिए लाइक करिए सब्स्राइब करिए अब दोस्तों के साथ कि अब दोस्तों कि अब जल्दी बताएं किसी को डाउट हो अदर्वाइस लेक्षर खतम करते हैं कोई डाउट किसी को कि अब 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 कि अब अब दोस्तों कि अच्छों कि अब तक कि अब टू तक च्छों कि अब तक च्रइब